नमस्कार जनता टेलिविजन को प्रस्तती दर्शन दिग दर्शन कारिकम्मा मोगो प्रिवणो पाध्यायो दर्शक और लाई आर्दिक स्वागत अईवादन गर्दचु। पुर्विय देश मनेरचरी ने हिमाली महाद्युप का मुलुक हरु मद्दे हमरो देश नेपाले को हुँ यहां प्राचे इनकाल देखिने रिशी महर स्योरले प्राचे बिद्ध्या बिज्ञान कारुप मा मानव जाती कई आरिन काल देखिका चिंतन हरुकु इव विशे बस्तो हरु वैदिक बांगमय देखिलिये र उपनिशाद हरु त्रिपिट कहरु शुत्र साइत्य था काभ्य गरंथ हरुमा संग्री द्रहे का चन इने रिशी महर स्योरु दार्शने कहरु र नितिशास्त्रकार हरुकु व्यक्तित र कृतित्त को परिचय का र पर्शन का समय का रचिये का महान गरंथ हरु कुन-कुन होन। कि ने गरंथ हरु बाट ने त्यों दर्शन अईवियक्त होन। मने को नाले अब तिनी दर्शने गरंथ हरुको चर्चागरने परसंगमा रहे का चाहूं। आजयको प्रसंगमाँ है मिले जयेंगें, ब्रेदारनेक उपनिशदको विषयेमा चर्चागरने चोगु रो हहाू ? ब्रियदारनेक उपनिशद उपनिशद अरुमध्यको शंबन्द ठुलो उपनिशद हो हो यसको लेकन इशा पुर्वा 700 देखी इशा पुर्वा 600 शम्म को बीच मां भहे को मानिन छो ब्रेद आरनेक उपनिशत यजुर्वियत संग संबंदित सत्पत ब्रामन को चोनु खांड को योड़ा भाग को विश्थार हो बनने पनी मनाई रहे को छो यसमा उपनिशत को विचार सिर्जना होने सामाजिक सम्राचना को व्यापक जानकारी तेसा वाट प्राप्त होन छो अथ हुड़ा कुन सामाजिक सम्राचना आमा उपनिशत अवरु जन्मिए बढ़े संदर हो मां पनि ौपनिशत बताये को छो उपनिशत मा विचार काई कारनले हत्या गरीए का बिदक्द शाकल लेका बिचार हरू जुन कारण ले उनको हत्यावायो तेसमा उठेका बिचा श्रिंकला हरूको बिवेचना पनी यसे बिरदार नेक उपनिशदमा रहेको छो यसमा आजसम्मा ब्रामन बर्ग का आत्मा रहेको बैचारिक बर्चस्य गुमेर कसरी छेत्रिय श आशक अहरूका आत्मा पुयो बनने वैचारिक संदिकाल का कुराहरूको पनी यसे उपनिशदमा उल्लेख रहेको छो यसमा जम्मा जम्मी छोट अध्याय चन प्रतेक अध्याय वित्र ब्रामन बने रहेको उप अध्यायमा पनी बरीगर्ण गरिएको छो पहिलो अध्याय माँ छो दोसरो माँ छो त्यसरो माँ नव चोथो माँ छो पांच अवमा पंद्रो छएटों माँ पांच गरिए जम्मा जम्मी सचालीश उप अध्याय हरूरू रहेका अचंद त्यस्मा विभक्त रहेको छो उपनिशद हरूमा ज्दे सवेवन्दा ठोलो परतिश्ठित उपनिशद एसेलाई मानिंच, एसको विचार व्यक्तगर्ने प्रणाली अधिकन से रुपमा संबाद सैली मा आधारेच्छ, मुख्य रुपले श्रिष्टी कसरी भयो, मिर्तिको सिद्धानत के हो, अजात सत्रुर अभिमानी ब्रामन गार्यक का बीच को संबाद, पनी एसमा उल्लेक्छ, ब्रह्म ज्यान को तिप्र अभिलासार आखिरा आयेका, दद्धेंच अथर्णाव का बिचार हरु पनी एसमा स्वावेश रहेका चन, याज्य बलकर जनक का बीच को संबाद पनी रहेको चर, याज्य बलकर विदग्द साकल्यको विवाद, जश्को कारन लेक बिदग्द साकल्यको मिर्त्य पनी वयो एवं तेस पची को अवस्ता समेत को चित्रन गरियेको च, यहुता समयको मूर्त ब्रह्म जुन आदिम समाज मा मानव समुदाय को असरे स्थलका रूप मा बिद्दे मान्तियो अब तेई ब्रह्म समाज विक्षित वहरब जाने संद अरवमा व्यक्तियत संपत्तिको प्रादुरवाब भाईशेके पची तो ब्रह्म ले आत्म तत्त को अथवा अपनो मत तको विकास वहरब पची बन न थाले। रशोई ब्रह्म ले अमुर्त रूप दहान गरे रह एसलाई बुजने नसकीने जानने नसकीने दुरूह ब्रह्म भने रबतायो। बास्तिविकरुप मां ब्रह्म मने को यहुटा रहस्यमा आधारित परिकल्पना मात्र हो। यसमां उपनिशत काल का मुख्य सासगरूले आपनो हीत मां प्रयोगर्दे आए। इसलाई ब्रह्म भने को यहुटा अन्समा इसरी वनिएको छा। अब यो प्रह्म भने को क्ये हो। बहने रबतायों न सकने अवस्ता कसे ही को पनी रहे को छाईना। कशेले पनी तेसको बास्त्तविक शरूप बताऊने न सके रा ने इती ने अर्थात ह। वैन Кया पनी चाही ना वन्न है आयाई का छान। तेसे ले यो वन्ना अरको मुखे कुरा, उनोही सखदया न, यो वन्ना अरको सत्त्य कुरा पनी कह चैना, ओ मानिस्मा रहेको प्राण, भुली सत्त्य हुँंचा, उनसक्चा तर एसेलाई ब्रह्म वनेरा वन्ना मिल्ले न, अब ब्रह्म वनेको के होता, ब plumbing विषय मा तर्क का उठान गरिये का चन तरत्यसको आधिकारीक ब्याख्याकार अजात सत्रुलेपनी एशो उशो भन्दै बागजाल मात्रै खड़ा गरेरा ब्रह्म मनेको ठोस रुपमा यही हो बन्न सकिन बनेर बताये का चन तेसेले ब्रह्म के हो बन्ने प्रष्टको उत्तर नेती नेती योप बनेरा अमुर्त व्याख्या गरदे टारना खजिये को च यो ब्रहदार नेक उपनिषद को मेली परिचये तिनी बिदन गरे अब मा अईतरे उपनिषद का भिषय मा चाप्चा गरूं एशको रचनाकाल इशापुर्व शसे देखिलियर इशापुर्व पांसे सम्म को काला अईतरेय उपनिषद रिग्वेद संग सम्मन्धित अईतरेय ब्राम्मन का आलनेक दुवै को अउपनिषदिक रूप हो यो आकार मा तेती ठोलो नवय पनी पुनर जन्म को सिद्धानत प्रतिपातन गरने मुख्य उपनिषद होरू मदे यह उपनिषद हो यसका रचनाका अईतरेय महिदास हुन जसको चर्चा महिले आचारेको चर्चा गारने संधरमा पनी उल्लेक गरिशदिक र तेसेले पुनर जन्म को सिद्धानत लाई इसरी प्रस्तुद गरिये को छा जवपूरुष ले आपनो वीरिय स्थापित गार्द चा तयो पहिले जन्म हो तेस पुरुष जव जन्मी एर आपनो समय परिपाक भायरा मिर्थ्यु मा प्राप्त गर्द चा फेरी तेसको नया जन्मा शुरू हुन चा तब त्यो तेसरो जन्मा वायो यो शरी पुनर जन्म को विचार ले मिर्थ्यु लाई शभाविक रुप मा गर्ण करना प्रणित डिवन मा जूसतो शुका रादुख को अनुभुटी भाइपनी क्या हुआ फरक परदेना रहां उसका असल कर्म ईरु भाहे को खनमा और ख़ल होने हैं खराब कार्मा अरु भाहे कоды are अरको जनमा पनी कहराभ होुने कुरा तयस्मा उल्लेक करियेगो सह पुन्दरजनम को सिद्धानत आतिरे उपनिशत को ऊपज़ रहेको थि हु यसको अरको महत्त पुन निसकर सबने को प्रग्या को श्तृिष्टिू प्रग्या मने को मैंनिसको तैस्तो आंतरिक छेमतावा ग भायरिय, शुक्ष्वद्रिष्टी, बुद्धी, मानसिक्षक्ति, साज मिलन सारिता, समृति सक्ति, सक्रियता, संकल्प, आदी विशयोर को समस्टिगत एकतालाई ने प्रज्या बनना सकींच, इस शंपुन विशय बस्तोर को एकिकर चेतना ले प्रज्या ब्रह्म को निर्म यसे गरी अइतरे उपनिशत को अरको महत्तोपुण विशय बने को संसार को स्त्रिष्टी कोसरी वायो, बनने संबंद्नावापनी केंदृत रहेको च, यसले सत बस्तु वाट नई शिरिष्टी को प्रमुक आधार हुन च, तेसेले स्त्रिष्टी का अन्ने बस्तु औरु बन्ने कोरालाई यहुक यहुटाई बाक्यामा एसरी प्रस्तोद गरियेको चा पानिवाट मानिस को स्त्रिष्टि वायो तेसे क्रम मा इंडियोर को स्त्रिष्टि वायेको हो बन्ने मानने तालाई तेस काल का विचार कहर ले पुर्ण तयार निशियत गर्न शके का थे नंर उ तेस पची अगनी प्रकट वायो तेस पची प्रिथिवी को स्रिष्टि वायो तीन वटा लोको हरू प्रबल्ल पची आयका हुन तेस बंदापनी मार्थी दिव लोक तेस पची अंतरिक्ष लोक र तेस पची प्रिथिवी लोक इसे गरी पुरुष को स्रिष्टि वायो तेसे के साजत देए को स्रेष्टी बों स्रेष्टी बैक्राइए क्षिर्टि का ऐसले के अस्टेये को सभढ शेए उपनिश्द को स्रेष्टि परिगन को बन्रों I पुनरजन मा श्रिष्टी परकिरिया परग्यान र मानव मा उत्पन्न होने अंता स्चेतना का लक्षन हरू एभम विशे बस्तो हरू एसरी समेठी एको देखिन छ एती कुरा मेरे चेहीं अईतरे उपनिशात को चार्चा माने वेधन गरें आवम के निती वचंगा विशे मा प्रवेशिगान चांचू आज अगो पहिलो प्रसंग मा के इसता कुरा हुरुचन जसलाई मानिशले ठूल सोभाग्य का साफमा त्रपाउन सक्छा नत्रपाउन सक्देना मनने कुरा यस निती वदेले बताये को चा सुनू सचरित सती प्रयत्तमा स्वामी प्रशादों मु आकारो रुचिरस्थरस्थ विभवो विध्यावदातम मुखम तुष्टे विष्टपकस्टाहारीनिहरो संप्राप्यते देहिना बर्तियरिशुवासित संग्रको आठसे सातों पद्दे हो जो इसको तात्परे हो असल चरित्रवाय को संतान अत्यनत प्रियलागने सहदार कर्मेनी कामको उचित मुल्यागन गरने हाकीम हरू अत्यनत स्निहसिल मित्र हरू कत्ति पनी ठकठाग नगरने सहकर्मी हरू रसायक जन हरू किलेशरहित चित्त बिर्ति शारिक संदर्य शुष्थिर संपत्ति इस वैकुरामानिश वरले अननत परिश्रम रश्वाग्य प्रकार आफ्रामात्र हरू ब्राप्ता गरने सहकर्वर बने को रसिंदे पेड़ हो इस परकरकार का भीसम्र अमरिय काम भरू राप्त कर्शं बने संबंधमा यस नीति पाढbinे बताय को जो Państwo शीते तीते बसनमसनम बासरांते निशांते कृड़ारं हम कुलब को बलाया दृशाम योगनांते बिभाहम शेतो वन्दम पैश चलिते बार्धके तीर्थ यात्रा वित्ते तीते बित्रणमतिम कर्तमे चंति बूड़ा यो नीति पर्धिप को चोधों पद्य हो जो इसको तात्परे हो पहलो कुराता जाडो याम बीती सके पची लुगा फाटो अथभा न्यान लुगा पाटो को बिभस्ता गरना खोजनू दोसरों कुरा बेलुकारा शांज बियान को सम्मा भोजन गरना तत्पर होनू त्यसरों योवन अवस्ता बिती सके पची पची पनी बिभा अगरना खोजनू चौतो बर्शारितु बीती सके पची ख़ला खाल्शियारूमा पुल पुलेशावरू बनावनो खोजनू पांचोमा ब्रिद्धावस्ता भई सके पची पनी तिर्थवर्त आदीमा जान खोजनू चौतो बंडाचोमा संपती सके पची दान धर्मगर्न खोजनू शातोमा इसता काम होरू करने मुर्ख होरू दे मातरी गर्दचन शज्जन ब्यक्ति होरूले शमय मान इस्वय कुरावरू संपन गर्दचन बन्ने कुरा यस निती पद्धिरे बतायो यस्ते गिरे आरको प्रसंगा मानिश हुदले सनही बरी यस्ता भिषय बस्तुमा धान्दिनू पर्दछा बन्ने भिषयमा यो निती पद्धिरे बताये कुछा शीला वलम्मन महा निसम्मिष्ट चिंता बित्ता अनुरूप मसना भर्णा धिकार्यम बाचास्च दुर्जन समाजनि जप्रसंशा आश्यादि सज्जन भचो विर्दे निदेयम स्वाश्यतरत्रवन्नागार को उनन साथियों पद्धे हो यो इसको तात्परे हो मानिष्ले शक भर सने भरी सिल असल आचरन को अभलम्मन गर्नु पर्दछा इसका साथ है अंपुष्णगा आस्त्री तहरूगा बिषयमा पनी उनियोर को मंगल कल्यान को बिचार सने भरी बिच्छा इसके अपनो आर्थिक अवकात अनुषारने खान पान रहन शहन अरीको विवस्ता गर्नु पर्दछा दूष्टा रुष्णगा को संगत भाट बार्शक जोगी नु पर्दछा आपनो पर्सम्सा आभेले गरने कुरा बार्ट पनी सद्दी बारी जोगी नु प अन्तेमा बिज्य एवं सज्जन ब्यक्ति होर ले किके बनी रहेका चन बन्ने कुरावा पनी आवश्यक ध्यान दिने पर्दशा बन्ने कुरावा यस नीति पदरे बतायो इस्तेगरियार को प्रसंग यहुटाई कुराल आई पनी बिभिन्न ज्यान भायका होर ले अपने अर्थ लगाँ चना है बन्ने सम्मंध में यो निति पदरे बतायो चा बद्या बदन्ति कफपित्त मरुद्विकारान जो तेरी बिदो ग्रह गतिं परिवर्त यंति भूता भिष्यंग इति भूत बिदो बदन्ति प्राचीन कर्म बलवान मुनयो बदन्ति श्वासित रत् अर्थ लगाँ चना है बन्नागार को संतावन उपद्य हो यो इसको तात्परे हो कुनेपनी मानिसलाई रोग व्यादिले समात्यो बने बद्य होरुले कफप बात पित्त को कारण ले गरदा अथवा इसको विकृत ले गरदा भाहे को हो अर्थ लगाँचन जो तिसी होरु अर्थ लगाँचन मने रिशिमनियोर ले पूरवजा नमको कर्म ले गरदा इसको रोग व्यादि उत्पन्ना भाहे को अर्थ लगाँचन किर मने यवट्य समस्यलाई पनी बिन्न बिन्ने तरीकाले अर्थ लगाँणू आपनू ज्यानलाई ठूलो माननू नई मान प्रचल अर्ण हो मने विशे मा यसनीति पद्दले बतायो इस्तेगेरी अर्क प्रसंगा कथि पय विशे बसतो अरू त्यस्ता ठावुंआ मात्र सवाय मानूंचन वन्ने स्म्मंधमा यसनीति पदले बताय को चा हम्सो भिभाति नलिनी दलपुञ्यमद्य शिंगो विभाति-गिरि शुबिपत चड़ेशु शुबाशितर द्रमन्नागार को नौसे तरिस्ट्थियु पद्धे हो यो इसको तात्परे हो राज आहास को बथान कमल अरू ढखपक प्फुले को तलाव मात्र ही सवाय मान उन्चा शिंग अरू ठुला ठुला पाहाड का गुफा और मां बसेर गर्जिये को मां सवाय मान उन्चा तेस्तेगेरी असल जात को घड़ा पनी युद्ध का मईदान मां सवाय मान देखीन चा बने विद्धान मानिश पनी गंभीर ज्यान वहे का व्यक्तित तोर का बीच मां सवाय मान देखीन चा बनने गुरा यस नीती पदिले बतायो दर्शक मान बावरो प्राच्य विद्ध्या विज्ञान को उद्गमस्थल मद्दे एक मानिय को यस इवत खंड को भुच्चे त्रवाट अरुलाई पनी इविश्य वस्तवारे जानकारी करावने उद्धिस्षिले आयो जनागरिये को प्रस्तु दर्शंदिक दर्शंकारिकम अजलाई मले एत्तिनी नि विदन करें प्राविदिक साकर्य मित्र समीर थापका साथ मो गुप्रिवडु पाध्या विदामार्चु धन्यवाद नमस्कार